नमस्कार दोस्तों, मैं दीपेश कुमार आप सभी का Reademy Academy पर स्वागत करता हूं। ये मेरा स्कोर है, अंग्रेजी में आप देख सकते हैं पचास में पचास। आप हमें इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलो कीजिए, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कीजिएगा। और यदि आप C H S L twenty twenty से सिलेक्टेड हैं तो इसके लिए एक स्पेशल ग्रुप टेलीग्राम ग्रुप बनाया गया है, तो आप इसे ज़रूर ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे लगभग चालीस कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, तो जो भी इन्फॉर्मेशन होगा आपको वहाँ पे मिलता रहेगा। तो इस टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा ग्रुप को। आज हम इस वीडियो में S S C C H S L twenty twenty का जो nomination list आई है उसके बारे में बात करने वाले हैं। बहुत फास्ट प्रोसेस चल रहा है एस एस सी में, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। ये छोटा सा नोटिफिकेशन आर टी आई था। C G L twenty twenty two के जो टोटल फॉर्म भरे गए थे तैंतीस लाख नहीं इतने कैंडिडेट तैंतीस लाख पचास हज़ार मतलब कि पचपन हज़ार एक सौ चौरानवे कैंडिडेट एलिजिबल थे एग्ज़ाम देने के लिए, जिनमें से सोलह लाख सोलह हज़ार छः सौ सतासी कैंडिडेट अपीयर हुए और कुछ कैंडिडेट का फॉर्म रिजेक्ट भी हुआ था। और जो यहाँ पे अटेंडेंस रहा परसेंटेज का वह छियालीस दशमलव चौवालीस परसेंट रहा, यानी कि हाई परसेंटेज रहा इस बार अटेंडेंस, मैंने बहुत से बच्चों ने अपना एग्ज़ाम दिया इस बार। तो ये नोटिस है नॉर्दर्न रीजन का, इसमें लिखा हुआ है कि सभी यूजर डिपार्टमेंट को एस एस सी द्वारा रिक्वेस्ट किया गया है कि C H S L twenty twenty में जितने भी नॉमिनेटेड कैंडिडेट है उनका डोजियर एस एस सी के हेडक्वार्टर से आकर ले जाएं। और यहाँ पे इस सब में लिखा हुआ है कि कोई ऐसा ऑथोराइज एक ऑथोराइज लेटर के साथ कोई यूजर डिपार्टमेंट का आदमी जाएगा वहाँ पे सब डोजियर रिसीव करने, माने अलग अलग डिपार्टमेंट का कोई ना कोई एक आदमी होगा जिसको एंड उस यूजर डिपार्टमेंट के द्वारा एक लेटर मैंने दिया जाएगा और उस लेटर को जाकर दिखाया गया एस एस सी हेडक्वार्टर में, और तब जाके एस एस सी डोजियर उस डिपार्टमेंट के जितने भी सेंटेंस सॉरी कैंडिडेट सेलेक्ट हैं उसका डॉक्यूमेंट्स उन, उनको दे दिया जाएगा। यहाँ पे दिया हुआ है कि जो अधिकारी आएगा उसका I D, government I D भी चाहिए जो डोजियर लेने आएगा। तो यही सब ये लिखा हुआ है कि और बाद में ये सब जो प्रक्रिया हो जाएगा तो इसका nomination list यहाँ पे आपको ये एस एस सी के नॉर्दर्न रीजन का वेबसाइट है, यहाँ पे अपलोड कर दिया जाएगा।
यहाँ पे आपको दिख रहा है कर्नाटका केरला रीजन का जो है ये मैं वहाँ पे nomination list आ गई है, तो इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। यहाँ पे रोल नंबर दिया हुआ है, नाम दिया हुआ है, एक कैटेगरी दिया हुआ है, किस कैटेगरी से आप फॉर्म भरे थे, कैटेगरी टू है। <clears throat> Post selection माने आपका किस कैटेगरी सिलेक्शन हुआ है, कैटेगरी सिलेक्शन माने आप किस कैटेगरी से सिलेक्ट हुए हैं, ये सब दिया हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे रैंक भी दिया हुआ है कैंडिडेट का, और यहाँ पे दिया है रिजेक्शन या प्रोविजनल, तो यहाँ पे क्लियर है इनका प्रोविजनल है, तो ये सब दिया हुआ है। उम्मीद है कि इसमें आपको कोई मतलब कि कंफ्यूजन नहीं होगा। यहाँ पे दिया है यूजर डिपार्टमेंट एड्रेस, ये सब दिया है, ठीक है। एक कैंटीन डिपार्टमेंट का है, मुंबई का ये जो एड्रेस है ये दिया हुआ है, जिनका एल डी सी में हुआ होगा कैंटीन डिपार्टमेंट मुंबई का, तो यहाँ पे इसका एड्रेस है। और जो डिपार्टमेंट है वो डॉक्यूमेंट्स है जितना डोजियर, और डिपार्टमेंट को एस एस सी पंद्रह बारह को भेज देगी, ठीक। तो ऐसे ही ये सब लिस्ट दी हुई है, लिस्ट में सब नाम दिया हुआ है। यदि आप देख रहे हैं वीडियो तो आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कीजिएगा, उस टेलीग्राम पे लिस्ट प्रोवाइड कर दी गई है। टेलीग्राम आपको लिंक में कमेंट बॉक्स में पिन कमेंट में मिल जाएगा, टेलीग्राम का जो ग्रुप बनाया गया है वो। तो ये लिस्ट लगभग बारह तेरह पेज का है, तो मैं पूरा यहाँ पे नहीं दिखा सकता हूँ आपको। उस लिस्ट के लिए टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा। अब कुछ सवाल हैं जो आपके मन में आ सकते हैं कि, कि क्या यह nomination list क्या होती है। तो nomination list वह लिस्ट है जिसमें जैसे कि हमारा फाइनल रिजल्ट आ गया है आपका सी एच एस एल में, तो अब जिस जो आपको पोस्ट जैसे आपने भरे होंगे पोस्ट प्रेफरेंस, जैसे जिसका पी एस से किसी ने भरा हुआ तो पी एस के डिपार्टमेंट में एस एस सी आपका जितना भी डोजियर है वो भेज देगी। तो ये बस यही लिस्ट है कि आपको नॉमिनेट किया जाता है। अब जो भी प्रोसेस होगा आगे का वो यूजर डिपार्टमेंट अपना प्रोसेस करेगा, जैसे कि आपको अटेस्टेशन फॉर्म भेजना है, चाहे जो भी हो, सर्कल अलॉटमेंट फॉर्म, ये सब इशू करना, ये सब अब डिपार्टमेंट का हो जाएगा। कहे क्या इसके बाद ज्वाइनिंग लेटर आएगा? तो नहीं, इसके बाद डायरेक्ट ज्वाइनिंग लेटर नहीं आएगा। इसके पहले आपको एक डिपार्टमेंट के द्वारा, जिस डिपार्टमेंट में आपका सिलेक्शन हुआ है उस डिपार्टमेंट के द्वारा nomination list के बाद अटेस्टेशन फॉर्म भेजा जाएगा आपको मेल के द्वारा, या वेबसाइट पर भी उपलब्ध करा दिया जाएगा, अब जिस तरह भी हो। उसके बाद आपको ये सब अटेस्टेशन फॉर्म में अंदर रहता है मेडिकल और कैरेक्टर, ये सब आपको बनवा कर भेजना होता है। उसके बाद आपको ज्वाइनिंग लेटर आएगा। अरे क्या यह डॉक्यूमेंट यह डिपार्टमेंट एलोकेशन लिस्ट है? तो नहीं, यह डिपार्टमेंट एलोकेशन लिस्ट नहीं है, यह केवल nomination list है जो एस एस सी जिस डिपार्टमेंट में आपका सिलेक्शन हुआ है उसमें यह दिखाएगी कि हाँ इसमें आपका इलेक्शन एथी हुआ है, सिलेक्शन, आ, उस डिपार्टमेंट का एड्रेस ये सब दिया हुआ है। तो कह रहा क्या यह सर्कल अलॉटमेंट लिस्ट है? तो नहीं, यह सर्कल अलॉटमेंट लिस्ट नहीं है। इसके बाद जब नॉमिनेशन लिस्ट आने के बाद जो पी एस ए का जो सर्कल अलॉटमेंट होता है उसका फॉर्म आएगा वेबसाइट पे, इंडिया पोस्ट के वेबसाइट पे, वहाँ पे आपको जाके उसको डाउनलोड करना होगा, फिर उसको भर के आपको ऑनलाइन सबमिट करना होगा, या जिस तरह उसमें कहा जाएगा उस तरह सबमिट करना होगा, ऑनलाइन या बाई पोस्ट। तो इसके लिए आप ग्रुप जो ज़रूर ज्वाइन कीजिए, उसमें आपको जैसे ही ये सर्कल अलॉटमेंट लिस्ट आएगी आपको इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिल जाएगा। अगर लिस्ट में नाम नहीं है तो मान लीजिए कि ये सब लिस्ट तैयार की, की जा रही है, nomination list, आ किसी का नाम इसमें नहीं है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है कि आपका कोई चीज़ में प्रॉब्लम हो तो उसको एसएससी दोबारा क्रॉस वेरिफिकेशन करेगी और तब आपको फिर से दोबारा एक लिस्ट उपलब्ध करा दी जाएगी। तो उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको कुछ जानने को मिला होगा कि nomination list होता क्या है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे Reademy Academy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर कोई भी क्वेरी बाकी है या आपके मन में है अभी भी तो कमेंट में ज़रूर पूछें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।